क्या भारत पाकिस्तान के बीच सेमीफाइनल Match हो सकता है? क्या कुदरत का निज़ाम कोई चमत्कार कर सकता है या फिर पाकिस्तान वर्ल्ड कप से बाहर? जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान के सेमीफाइनल में पहुंचने की कितने परसेंट चांस हैं। तो हम इस बारे में आगे बात करें उससे पहले आप अगर नए हैं तो मेरे इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दें और फेसबुक में फॉलो कर दें। जी हाँ दोस्तों, मुझे नहीं लगता कि कि पाकिस्तान का सेमीफाइनल पहुंचने का कोई चांस है। अगर बात करें चांस का तो 99.999% चांस है कि पाकिस्तान सेमीफाइनल में नहीं पहुंच रही है। अगर कोई कुदरत का निज़ाम ही अगर कोई चमत्कार कर दे तो 0.001% चांस है कि वो सेमीफाइनल में भारत से वो खेले। जिस तरह से न्यूजीलैंड ने श्रीलंका को हराया है, पाकिस्तान का सेमीफाइनल खेलने का सपना पूरी तरह चकनाचूर कर दिया है। अगर पाकिस्तान को सेमीफाइनल खेलना है तो उसे 11 तारीख को जो Match है ENGLAND के साथ, उसे ENGLAND को दो सौ सतासी रनों से हराना होगा। अगर पहले बल्लेबाजी पाकिस्तान करती है तो उसे कम से कम अगर 400 अगर वो रन बनाती है तो ENGLAND को 113 रन पे ऑल आउट करना पड़ेगा। और अगर ENGLAND पहले खेलती है तो पाकिस्तान को 18 गेंद में उस टारगेट को चेस करना पड़ेगा। ENGLAND चाहे जितना भी रन बनाए, पाकिस्तान को 18 गेंद में चेस करना पड़ेगा, जो कि नामुमकिन है। तो एक ही उपाय है, टॉस पाकिस्तान जीते और पहले बल्लेबाजी करे और इतना विशाल टारगेट खड़ा कर दे कि वो दो सौ सतासी रन से ENGLAND को हरा दे। पर दो सौ सतासी रन से हराना बहुत ही मुश्किल है। आज तक से ना कभी पाकिस्तान ऐसा कर पाया है और ना ही कर पाएगा। अगर पाकिस्तान ENGLAND को दो सौ सतासी रनों से हरा देती है तो उसका सेमीफाइनल मुकाबला कोलकाता में भारत से होगा, क्योंकि मुंबई में हो नहीं सकता है, क्योंकि मुंबई में पाकिस्तानियों पर पूरी तरह से बैन लगा हुआ है। इसीलिए मुंबई में वानखेड़े स्टेडियम में ये Match नहीं हो सकता है। अगर पाकिस्तान सेमीफाइनल में पहुंचती है तो उसे शिफ्ट करके कोलकाता कर दिया जाएगा, लेकिन ये बहुत ही नामुमकिन है। कुदरत का निज़ाम भी चाह कर भी कोई चमत्कार कर नहीं सकता और इतना बड़ा टारगेट से वो ENGLAND को हरा नहीं सकती। लेकिन हम बात करते हैं कि आखिर ऐसा हुआ क्यों, आखिर इतने बड़े टारगेट से पाकिस्तान को जीतने की क्यों ज़रूरत पड़ी।
ये सब हुआ कल के न्यूजीलैंड और श्रीलंका मैच के कारण, जिसमें न्यूजीलैंड ने श्रीलंका को बहुत ही बुरी तरह से हरा दिया। न्यूजीलैंड ने पहले टॉस जीतते हुए बॉलिंग करने का निर्णय लिया और श्रीलंका को छियालीस पॉइंट चार ओवर में एक सौ इकहत्तर पर ऑल आउट कर दिया। ये मैच बेंगलुरु में खेला जा रहा था। इस मैच में श्रीलंका की शुरुआत बहुत ही ख़राब हुई। तीन के स्कोर पर उसके पहला विकेट गिर गया पथुम निशंका के रूप में। श्रीलंका की तरफ से एकमात्र बल्लेबाज कुशल परेरा, जिन्होंने इक्यावन रन बनाए। जब और न्यूजीलैंड की तरफ से बोल्ट ने तीन, फर्गूसन, सेंटनर और रचिन रविंद्र ने दो दो विकेट लेकर श्रीलंका को एक सौ इकहत्तर रन पर समेट दिया। और जवाब में न्यूजीलैंड ने तेईस पॉइंट दो ओवर, मात्र तेईस पॉइंट दो ओवर में ये इस रन चेस को हासिल कर लिया। एक सौ बहत्तर रन बनाए पाँच विकेट के नुकसान पर, जिसमें कॉनवे और रचिन रविंद्र ने बहुत ही अच्छी शुरुआत की। कॉनवे पैंतालीस रन और रचिन रविंद्र बयालीस रन बनाकर आउट हुए। इन्होंने फर्स्ट विकेट के लिए बारह पॉइंट दो ओवर में छियासी रनों का छियासी रन बनाए। अगर दिल से पूछा जाए तो सारे क्रिकेट प्रेमी चाहते थे कि सेमीफाइनल में इंडिया के साथ पाकिस्तान का भिड़ंत हो, बट शायद ये भगवान को मंजूर नहीं था और ये शायद अब हो ही नहीं सकता है। इससे हम लोगों को थोड़ा सा निराशा हुई, पर हम लोग को इस बात की खुशी है कि न्यूजीलैंड के साथ इंडिया का सेमीफाइनल भिड़ंत होगा और भारत के पास बहुत ही सुनहरा अवसर है अपना बदला लेने का। आपको याद होगा कि 2019 वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में को हराया था और हम लोग वर्ल्ड कप से बाहर हो गए थे। वो दिन हमें कभी भूलना नहीं चाहिए किस तरह से वो एम एस धोनी का रन आउट रन आउट होते ही सारी उम्मीदें खत्म हो गई थी। इसलिए उस समय का बदला लेने का हम लोग पास सुनहरा अवसर है। इस उम्मीद के साथ हम लोग को देखना चाहिए इस मैच को। और आप हमें कमेंट करके बताएं कि क्या पाकिस्तान का सेमीफाइनल में खेलने की कुछ भी उम्मीदें हैं।